जय हिंद दोस्तों। चलिए आज आप लोगों का स्वागत इस लेक्चर सीरीज में। और हम लोग जो है जो पीछे की क्लास में सीख रहे थे उसी क्लास को आज हम लोग आगे बढ़ाएंगे और उस क्लास को आगे बढ़ते हुए देखेंगे कि हमारे आपके बीच में पहले क्या तय हुआ था और उसी तय के हिसाब से हम लोग चलेंगे कि जानेंगे कि किस तरह से INTERCONVERSION की जाती है रिएक्शन का। मान लीजिए कि मेरे पास अगर कोई एक छोटा रिएक्शन हो और उस रिएक्शन को कैसे हम इंटरकन्वर्ज करके दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको याद होगा तो जो हमने कल सीखा था उसी कहानी को हम आज आगे बढ़ाएंगे। और कल हमने जो सीखा था उसमें कहा था कि अगर मान लो कि मेरे पास कोई प्राइमरी अल्कोहल है और प्राइमरी अल्कोहल का अब इसमें एक स्ट्रक्चर है, उससे अगर आप एक से दो करना हो तो आप उसको कैसे कर सकते हो, इसके बारे में हम लोग सीखे थे। ठीक है, फिर हमने कहा कि अगर बड़ा स्ट्रक्चर उसे छोटा कैसे कर सकते हैं और छोटे स्ट्रक्चर को बड़ा कैसे कर सकते हैं। ठीक है, इन दोनों कंसेप्ट के बारे में मैंने कल सीखा था। आज हम उसी कंसेप्ट को अब उसके सेकेंड स्टेप के बढ़ेंगे हम लोग और सेकेंड स्टेप में सीखेंगे कि अगर मान लीजिए कि मेरे पास अगर कोई प्राइमरी स्ट्रक्चर है तो प्राइमरी स्ट्रक्चर जो होता है वो कैसे आगे कन्वर्ट होता है, नहीं सेकेंडरी में कैसे कन्वर्ट होता है, और सेकेंडरी जो होता है वह टर्शियरी में कैसे कन्वर्ट होता है, और प्राइमरी जो होगा वह मतलब कि हर कन्वर्जन रिएक्शन के बारे में आज हम लोग सीखेंगे कि इसकी कन्वर्जन रिएक्शन जो होती है वह ये किस बेसिस पर काम करती है और इसके काम करने का पैटर्न क्या होता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग अब बिना देरी किए हुए क्लास को शुरू करते हैं और हम लोग सीखेंगे आज conversion of primary alcohol to the secondary alcohol. ठीक है, हेडिंग डालिए, conversion of primary alcohol to the secondary alcohol. ठीक है, तो प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल में कन्वर्जन कैसे होती है, आज का मेरा यही टारगेट है और यही मेरा क्लास है। ठीक है, कि प्राइमरी को हम सेकेंडरी में कैसे कन्वर्ट करेंगे और सेकेंडरी को या तो टर्शियरी में अगर टाइम मिल गया तो सेकेंडरी को टर्शियरी में कैसे कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, इन सब चीजों के बारे में आज हम लोग इस पे चर्चा करेंगे। देखो, कोई भी अगर मान लीजिए कि मेरे पास अगर प्राइमरी से सेकेंडरी या कन्वर्ट करने के तरीके, सबसे पहले आप एक लोगे क्या चीज, प्राइमरी अल्कोहल। मान लो कि मेरे पास एक प्राइमरी अल्कोहल है, जैसे मान लो कि R C H two C H two O H, ये एक प्राइमरी अल्कोहल है। ठीक है, ये मेन रिएक्शन है।
अब हम यहाँ पर नीचे रिएक्शन का सेकंड पार्ट भी साथ में लेकर चलेंगे ताकि आपको इस बात का समझ रहे, अंदाजा रहे कि हाँ रिएक्शन को कैसे चला रहे हैं। ठीक, तो यहाँ मान लो कि हमारे पास रिएक्शन है R C H two C H two O H. ठीक है, इस रिएक्शन को अगर हम ओपन करें तो कुछ इस तरह का दिखाई देगा, H, H और OH। फर्स्ट स्टेप में हम रिएक्शन लेके चलते हैं थायोनिल क्लोराइड से, SOCl2। क्या लेके चलते हैं? Thionyl chloride. SOCl2 जब आता है तो यहां से मॉलिक्यूल्स जो होंगे वो क्या करेंगे? ब्रेक होंगे। यहां से OH जो होता है वो ब्रेक होता है और ये आकर इसके साथ जुड़ेगा, मतलब SOCl2 के साथ जब रिएक्शन करेगा तो ये SO जो होता है, ये कहानी कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, ये सल्फर होता है, यहाँ ये क्लोरीन है, यहाँ क्लोरीन है, ये ऑक्सीजन है, ये होता है SOCl2। ठीक है, यहां से OH जो होगा वो इसके पास शिफ्ट होगा और क्लोरीन जो होता है वह यहां आता है और ये बनाता है R C H two C H two C L बनेगा। मतलब आप स्ट्रक्चर को ओपन करोगे तो ये बनेगा कुछ इस तरह का, H यहाँ, H यहाँ और Cl, मतलब जो प्रोडक्ट बना हुआ हुआ R C H two C H two C L. First step का प्रोडक्ट यहाँ बनता है। सेकेंड स्टेप में हम रिएक्शन कराते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, KOH। यहाँ रिएक्शन होगा KOH के साथ, तो K plus और OH माइनस, ये K इसके साथ लेकर क्या बना लेगा? KCl, फिर आकर OH जो यहाँ पर जुड़ गया। ठीक है, अब जब देखोगे कि यहां से जब OH निकलेगा, जुड़ने की कोशिश तो करता है लेकिन ये OH इसके साथ जुड़ता नहीं है। ठीक है, अब स्ट्रक्चर की बारी आती है यहाँ पे, ये जो कार्बन है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन है, और ये OH जो होता है इसके साथ आकर इस H को लेकर ये बना लेता है H2O। क्या बना लिया? यहां से बना लिया H2O, मतलब एक इलेक्ट्रॉन यहां खाली और एक इलेक्ट्रॉन यहां खाली, ये दोनों आपस में यहां मिलेंगे, मिलेंगे तो यहां से क्या बनेगा? R C H double bond C H two, मतलब जो प्रोडक्ट बना यहां से क्या बना? आर क्लोरीन से पहले यहां KOH से रिएक्शन हुआ तो R C H double bond C H two. First step में आपको रिएक्शन कराना है SOCl2 के साथ, सेकेंड स्टेप में रिएक्शन हो गया पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ। अभी तक जो एल्किल प्राइमरी अल्कोहल था वह क्या बना? क्लोरो एल्केन, यानी कि प्राइमरी हमारे पास क्लोरीन का फॉर्मेशन हुआ। फिर यहां जब रिएक्शन हुआ तो ये बन गया अल्कीन।
क्या बन गया यहाँ से? अल्कीन का फॉर्मेशन हुआ, डबल बॉन्ड हुआ, मतलब यहाँ पर आ गया अल्कीन बन गया। अब इसके बाद की प्रोसेस क्या होती है समझिए। अब ये जो डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, अब डबल बॉन्ड जैसे ही यहाँ पे आता है रिएक्शन होता है एच बी आर के साथ। एच बी आर जो होता है आपको पता है, जब एच बी आर जब आता है तो एच प्लस और बी आर माइनस में टूटता है, और यहाँ फॉलो होता है आपका कौन सा रिएक्शन, एच बी आर है, और रिएक्शन शुरू होता है यहाँ पे क्या चीज, आपको बेहतर तरीके से याद होगा कि जब भी हमारे पास अगर हाइड्रोजन क्लोराइड या हाइड्रोजन ब्रोमाइड आता है रिएक्शन में, और रिएक्शन के दौरान जब भी इस तरह के मॉलिक्यूल्स होते हैं तो मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो होता है। और मार्कोनिकॉफ रूल में क्या होता है कि हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स वहाँ जाकर अटैच होते हैं कि जहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या ज्यादा होता है। तो यहाँ जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो यहाँ टूटेगा, तो हाइड्रोजन आकर यहाँ अटैक करेगा और ब्रोमीन का होगा यहाँ बनेगा, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, आर सी एच, यहाँ आ गया आपका बी आर, यहाँ आ गया एच, एच और एच, चलेगा। यानी कि यहाँ जो प्रोडक्ट बना वो बन गया R C H B R और ये हो गया आपका सी एच थ्री। ठीक है, तो अभी तक हमने एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप अब रिएक्शन यहाँ तक पहुँचा दिए। ठीक है, अब जैसे ही यहाँ तक रिएक्शन पहुंचेगा, अब रिएक्शन कराते हैं फिर से के ओ एच के साथ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक, जैसे ही के ओ एच के साथ रिएक्शन होगा तो क्या बनेगा, ध्यान रखेंगे, बनेगा के प्लस और ओ एच माइनस। ये जो ओ एच के होगा ये इसके साथ मिलकर के बी आर बनाएगा, ओ एच जाकर यहां लग जाएगा, तो क्या बनेगा, ये आर सी एच, यहां हो गया ओ एच, ये हो गया आपका एच, एच और एच। तो अब जरा गौर से देखो, यानी कि जो के ओ एच के साथ रिएक्शन हुआ तो क्या बना, आर सी एच, यहां हो गया ओ एच और ये हो गया आपका सी एच थ्री। तो अभी जो यहां पे था ये कौन सा अल्कोहल था, आप इस स्ट्रक्चर को गौर से देखोगे तो यहां पे कौन सी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल। यहां कौन सी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल। और यहां पे कौन सा अल्कोहल हो गया, आप देखोगे इसमें क्या है, यहां H है और यहां पर R है, मतलब ये हो गया आपका सेकेंडरी अल्कोहल। ठीक है, तो प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल, मतलब यहां जो स्ट्रक्चर हमने देखा ये है आपका प्राइमरी अल्कोहल और ये है आपका कौन सी अल्कोहल, क्योंकि यहां जो स्ट्रक्चर बना ये हुआ आपका सेकेंडरी अल्कोहल। तो ये एक मेथड है कि आप, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग दृष्टि, प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल तक का सफर कैसे तय कर सकते हैं।
ये बहुत आसान मेथड है और बहुत बेस्ट मेथड है, क्योंकि इस तरह के मेथड जो है वो एग्जाम में आज के ज़माने में बहुत पॉपुलर हो चुका है कि आप प्राइमरी से सेकेंडरी कैसे कन्वर्ट करोगे। ठीक है, तो सेकेंडरी कन्वर्ट करने का तरीका क्या होता है, बना लेंगे। चलिए अब बना लेंगे अगर, तो आपको एक हम होमवर्क में लिख देते हैं, आप घर पे करिएगा C H three, C H two, C H two, C H two O H, यहां से आपको कन्वर्ट करना है और कन्वर्ट करने के बाद आपको सेकेंडरी अल्कोहल बनाना है। ठीक है, तो ये हुआ आपका एक रिएक्शन और इससे आप प्रोडक्ट बनाएंगे, बना लेंगे आप। ये आपका एक रिएक्शन दे दिए हैं, अब आपको इसका प्रोडक्ट बनाना है। ठीक है, क्या बोल रहे सर, आप नहीं दिख रहे हैं बोर्ड पर। नहीं, अब हम दिख रहे होंगे बोर्ड पर, अब जरा गौर से देखिए, दिख रहे हैं हम। ठीक है, तो प्राइमरी अल्कोहल से सेकेंडरी अल्कोहल तक का सफर कैसे कंप्लीट करते हैं, ये हुआ यहां तक का। अब अगर यही स्ट्रक्चर हमारे पास कोई क्वेश्चन पूछे कि बताइए, ठीक है आपने प्राइमरी से सेकेंडरी तो कन्वर्ट कर दिया, लेकिन अगर स्ट्रक्चर में मुझसे पूछे कि सेकेंडरी से टर्शियरी कैसे बनाते हैं, सेकेंडरी से प्राइमरी से सेकेंडरी तो बना लिए, अब मेरा अगला क्वेश्चन ये है कि हम सेकेंडरी से टर्शियरी कैसे बनाते हैं। तो अगला हमारा जो INTERCONVERSION है वो INTERCONVERSION होगा सेकेंडरी अल्कोहल से टर्शियरी तक का सफर। ठीक है, हेडिंग डालिए conversion of secondary alcohol to a tertiary alcohol. तो अगला हेडिंग है conversion of, conversion of secondary alcohol, ठीक है, सेकेंडरी अल्कोहल को टू अ टर्शियरी अल्कोहल। ठीक है, सेकेंडरी अल्कोहल से टर्शियरी अल्कोहल के रास्ता हम कैसे तय करेंगे, अब हमें इसमें सीखना है। देखो, अगर मान लो कि मेरे पास अगर कोई भी सेकेंडरी अल्कोहल दिया हो, सपोज करो कि यहां पे है एक आर वन, ठीक है, सी, यहां एच है, यहां ओ एच है, और यहां पे एक मान लो कि मेरे पास, या आप एक काम करो सेकेंडरी अल्कोहल लेना है तो इससे ले लो ऐसे आर वन, are to और ये हुआ ओ एच, ये है आपका एक सेकेंडरी अल्कोहल।
एक सेकेंडरी अल्कोहल है, ठीक है। अभी सेकेंडरी अल्कोहल को हम आगे स्टेप कराएँगे। आपको याद होगा कि हम सबसे पहले कराते हैं ऑक्सीडेशन और क्या लेते हैं, N A two C R two O seven या K two C R two O seven और presence of H two S O four, in presence of H two S O four, ठीक है, in presence of H two S O four. ये हमारा पहला स्टेप होता है इन प्रेजेंस ऑफ क्या, H two S O four में रिएक्शन कराएँगे। अब जैसे ही यहाँ पर रिएक्शन होगा, ये OH मॉलिक्यूल्स जो होंगे ऑक्सीडेशन करेगा और ऑक्सीडेशन के दौरान क्या होता है आपको याद होगा, ये OH और ये H के मॉलिक्यूल्स जो होंगे वो रिप्लेस होंगे। भाई ऑक्सीडेशन में क्या होता है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स का रिमूवल ही तो कहलाता है ऑक्सीडेशन। तो यहाँ से हाइड्रोजन मॉलिक्यूल जब रिमूव होंगे, मतलब हम नीचे मैकेनिज्म की तरफ आते हैं, ये R, ये CH, यहाँ है R2, ये O और H, ये H यहाँ से बाहर निकलेंगे, ये दोनों बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होगा तो क्या बनेगा, यहाँ बनेगा R, ध्यान रखेंगे यहाँ नीचे आ गया R2, R1 और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। ये है ऑक्सीडेशन का फर्स्ट स्टेप। किसके प्रेजेंस में रिएक्शन होता है, N A two C R two O seven या K two C R two O seven और in presence of H two S O four. ये आपका फर्स्ट स्टेप है। बोर्ड नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा आप इमेज क्वालिटी बढ़ा लीजिए, बोर्ड आपको बहुत अच्छे तरीके से दिखेगा, ठीक है। अब आई बात समझ में, यानी कि जो प्रोडक्ट बना वो क्या बना, R one C R two double bond O, ठीक। अब जैसे ही ये फर्स्ट प्रोडक्ट बना, अब इस सेकंड प्रोडक्ट के लिए हम क्या करते हैं कि अब लेकर आते हैं यहाँ से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। क्या लेके चलते हैं हम यहाँ से, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ध्यान रखेंगे, अब आता है यहाँ से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, और आपको पता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है, आर एम जी एक्स, पता है ना, R M G X Grignard reagent होता है। तो आर एम जी एक्स के जगह पर हम ले लो R three M G B R, Grignard reagent लेकर आए। मतलब जब ग्रिग्नार्ड लेकर आएँगे R three M G B R, तो आपको पता है कि जब इस तरह के मॉलिक्यूल जब आते हैं तो ये डबल बॉन्ड जो होता है वह टूटता है, टूटता है ना, और टूटेगा तो आर थ्री जो होता है यहाँ अटैक करता है और ये आकर यहाँ अटैक करता है, तो बनता है आर वन, यहाँ बना are to, यहाँ बना आर थ्री, ऑक्सीजन एक दो तीन चार ऑक्सीजन, और ये बनता है एम जी बी आर.
पता है, क्योंकि ग्रिग्नार्ड जब भी अटैक करता है तो डबल बॉन्ड टूटता है, आर एक एल्किल ग्रुप यहाँ और O M G B R के साथ यहाँ जुड़ा, मतलब जो यहाँ प्रोडक्ट बना हुआ आर वन सी, यहाँ बना आर थ्री, यहाँ बना are to और ये बना R two M sorry oxygen M G B R. चलेगा यहाँ तक। तो फर्स्ट स्टेप आप गौर से समझते चलो किस तरह से चल रहा है ये। अब यहाँ जैसे रिएक्शन आता है, आपको पता है कि ग्रिग्नार्ड जब भी रिएक्शन करता है, जब आर जब एम जी बी आर जब आता है तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स पार्टिसिपेट करते हैं। और यहाँ पे जो रिएक्शन होता है वह एच प्लस आयन के प्रेजेंस में एच टू ओ पार्टिसिपेट करता है। एच टू ओ जो होता है वह एच प्लस और ओ एच माइनस आयन में टूटता है। ये बात आपको अच्छे तरीके से पता है कि एच प्लस और ओ एच माइनस आयन में टूटेगा। अब जैसे ही ये ओ एच माइनस आयन और एच प्लस आयन में टूटेगा, अब ऐसी कंडीशन में क्या करेगा, ये एच जो होता हुआ यहाँ मिलेगा और एम जी जो होगा इसके साथ मिलेगा, तो क्या बनाएगा आर वन, ये सी, इधर के तरफ आर थ्री, इधर के तरफ are to. तो एक काम करो, इसको ऊपर कर दो आर थ्री और यहाँ कर दो ओ एच, और ये क्या हो जाएगा M G O H B R, M G O H B R. ठीक है, आई बात समझ में? यानी कि जो प्रोडक्ट यहाँ पर जब हमने रिएक्शन कराया H plus ion H two O के प्रेजेंस में, तो क्या बना आर वन सी, यहाँ हुआ आर थ्री, यहाँ हुआ are to और यहाँ क्या बन गया आपका ओ एच, और बाई प्रोडक्ट हो गया M G O H B R. तो आप अगर गौर से देखो ये क्या था, यहाँ जो अल्कोहल है वह है सेकेंडरी अल्कोहल। यहाँ जो अल्कोहल है वो कैसा अल्कोहल है, सेकेंडरी अल्कोहल है। ये जो अल्कोहल है आपका सेकेंडरी अल्कोहल है। सेकेंडरी अल्कोहल कैसे है, क्योंकि ये जो OH है उसके तरफ दो एल्किल ग्रुप जुड़ा है, दो एल्किल ग्रुप जुड़ा हुआ है। और जब प्रोडक्ट में आते हो तो यहाँ जो OH है उसके तरफ एक, दो और तीन एल्किल ग्रुप जुड़ा है, यानी कि ये है आपका टर्सरी अल्कोहल, मतलब ये जो है आपका टर्सरी अल्कोहल। तो अगर आप देखो यहाँ पर स्ट्रक्चर को, तो पहले में हमने सीखा कि प्राइमरी अल्कोहल को सेकेंडरी अल्कोहल में कैसे कन्वर्ट करें, और दूसरे स्टेप में सीखा कि सेकेंडरी अल्कोहल को हम टर्शियरी अल्कोहल में कैसे कन्वर्ट करें।
दो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हमने सिखाया कि प्राइमरी को सेकेंडरी में कैसे कन्वर्ट करें और सेकेंडरी को टर्शियरी में कैसे कन्वर्ट करें। ये आपको दोनों टॉपिक अच्छे से आने चाहिए। How to convert primary alcohol into secondary alcohol and how to convert secondary alcohol into tertiary alcohol. आपको ये दो टॉपिक अगर आप इस पर कमांड कर लिए तो समझ लीजिए कि अल्कोहल के सबसे ज्यादा टॉपिक आप निकाल लिए। और हर साल एग्जाम में बोर्ड के पेपर में खास करके इस पर एक क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। कंपिटिटिव कंपटीशन के एग्जाम में क्या किए जाते हैं, एस क्वेश्चन के कंपटीशन के एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। आपको रिएक्शन दे जाएँगे, बीच में कैटलिस्ट दिया जाएगा और हाँ ए बी सी और डी लिख दी जाएगी और आपसे ए पूछ लिया जाएगा, बी पूछ लिया जाएगा, या तो सी या तो डी पूछ लिया जाता है। तो कंपटीशन के एग्जाम में भी इस क्वेश्चन के पूछे जाते हैं और बोर्ड में तो हर बार क्वेश्चन हम देखते ही देखते हैं कि एक INTERCONVERSION रिएक्शन देना एकदम तय है। दो INTERCONVERSION रिएक्शन हर साल एग्जाम में बोर्ड में पूछे जाते हैं, चार नंबर का एक INTERCONVERSION रिएक्शन दो नंबर का, दो क्वेश्चन हर बार आता है, यानी चार नंबर INTERCONVERSION में आता ही आता है। और एक उसमें से एल्डिहाइड पर होता है, यानी एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक के चैप्टर से, और एक अल्कोहल फिनाइल और ईथर के चैप्टर से। तो इसको आपको याद रखना चाहिए कैसे INTERCONVERSION होता है। ठीक है, I hope आपको ये बात समझ में आ गया होगा। समझ में आया? दृष्टि दिखाई दे रहा है बोर्ड ना, कभी भी नहीं दिख रहा है? ठीक है, तो प्राइमरी टू सेकेंडरी और सेकेंडरी टू टर्शियरी। अब हमें जो नेक्स्ट टॉपिक सीखना है कि अगर मेरे से कोई क्वेश्चन पूछे कि सर प्राइमरी टू सेकेंडरी तो आप कन्वर्ट कर दिए, क्या हुआ फिर रुक गया क्या? हाँ ठीक है, प्राइमरी सेकेंडरी तो कन्वर्ट कर दिए, सेकेंडरी से टर्शियरी कन्वर्ट कर दिए। अगर मान लीजिए कि मेरे पास क्वेश्चन हो कि प्राइमरी टू टर्शियरी कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो तरीका क्या होगा? बिल्कुल कोई तरीका नहीं है, आसान तरीका है, पहले और तीसरे को जोड़ दो आपस में। भाई प्राइमरी टू सेकेंडरी कन्वर्ट करना है तो पहले तुम प्राइमरी टू सेकेंडरी जाओ और फिर सेकेंडरी से टर्शियरी जाओ। अगर हमें प्राइमरी टू टर्शियरी जाना हो तो क्या करेंगे, पहले प्राइमरी सेकेंडरी जाएँगे और फिर सेकेंडरी से टर्शियरी। अगर सीधी सी बात है, अगर नहीं समझ में आए तो ऐसा समझो, हमें प्राइमरी से टर्शियरी जाना है, मतलब यहाँ से शुरू होकर हमें यहाँ आना है। तो पहले क्या करेंगे, पहले हम प्राइमरी टू सेकेंडरी कन्वर्ट करेंगे और फिर उसके बाद यहाँ से सेकेंडरी शुरू करेंगे और फिर यहाँ पहुँच जाएँगे टर्शियरी पर।
आई बात समझ में कि नहीं? तो प्राइमरी टू टर्शियरी कन्वर्ट करने के लिए आपको प्राइमरी से पहले सेकेंडरी जाना होगा और फिर सेकेंडरी से आपको टर्शियरी। जितना स्टेप आपने यहां फॉलो किया है, अगर कोई पूछे कि convert the reaction from primary to tertiary alcohol, primary to tertiary अगर आपसे पूछा जाए तो क्या करोगे आप? आपको ज्यादा कुछ दिमाग नहीं लगानी है। क्या करनी होगी? सबसे पहले आप क्या करेंगे, प्राइमरी टू सेकेंडरी जाएंगे, ठीक है। आप यहां से यहां पहुंचेंगे, यहां पहुंचने के बाद जब सेकेंडरी पहुंच गए तो से, अब यहां से शुरुआत करेंगे, मतलब कहां आ गए, यहां आ गए। अगर आप स्ट्रक्चर को गौर से देखें तो स्ट्रक्चर यही है, ये यहां पे जो सी एच थ्री लिखा है यहां पर क्या है, are to है, ठीक है। तो वहां से are to आ जाएंगे और फिर ये सारे स्टेप को फॉलो करेंगे तो मेरे पास क्या मिल जाएगा, टर्शियरी हो जाएगा। तो प्राइमरी टू टर्शियरी भी बहुत आसान है कन्वर्ट करना। हम आपको कन्वर्ट करके दिखाते हैं, हम बीच का सिर्फ गायब कर रहे हैं, हम आपको बीच का सिर्फ स्ट्रक्चर यहां से गायब कर रहे हैं और आपको सीधा दिखा रहे हैं कि कैसे प्राइमरी टू टर्शियरी अल्कोहल को हम कन्वर्ट करते हैं। अगर मुझे प्राइमरी टू टर्शियरी कन्वर्ट करने के लिए दिया जाए तो आप प्राइमरी टू टर्शियरी कैसे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। सपोज करो कि मेरे पास यही स्ट्रक्चर हम देते हैं, ध्यान रखेंगे जो हम स्ट्रक्चर आपको देने जा रहे हैं ये हम यही स्ट्रक्चर लेके चलते हैं कि प्राइमरी टू टर्शियरी कैसे कन्वर्ट करते हैं। या मान लो एक स्ट्रक्चर हम देते हैं R C H two C H two O H, यह स्ट्रक्चर है R C H two C H two O H, ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। सबसे पहले आप रिएक्शन जो कराओगे, ऐसे रिएक्शन कराओगे तो आप एक काम करो, या तो आप S O C L two के साथ रिएक्शन कराओ, ये आर थ्री है, ठीक है। आपको हम दो तरीका बता रहे हैं, या तो आप इस स्टेप को फॉलो करते हुए बढ़ो, या आप डायरेक्ट करा दो ऑक्सीडेशन। जब ऑक्सीडेशन कराओगे N A two C R two O seven या K two C R two O seven, structure कैसा है ये? ये स्ट्रक्चर है ऐसा। आप जानोगे कि ये दोनों H जो होगा वो बाहर निकलेगा। जब दोनों H बाहर निकलेगा तो ये बन जाएगा डबल बॉन्ड, तो ये हो जाएगा R C H H H और H, sorry oxidation में समान मॉलिक्यूल से तो बाहर निकलेगा नहीं, हाँ ठीक तो है, सही है सही है, ठीक है। यहां से जब H plus ion जो होंगे वो बाहर निकलेंगे और जैसे ही OH माइनस आयन बाहर निकलेंगे तो ये हाइड्रोजन होगा बाहर निकलेगा यहां से, इसकी शिफ्टिंग करा दो, ठीक है। और जब शिफ्टिंग कराओगे तो एक काम करो ना जी, इतना बड़ा स्टेप खेलने से अच्छा है कि एक काम करो, या तो आप यहां से यहां पहुंचो डायरेक्ट, नहीं तो यहां पर रिऑक्सीडेशन कराओ तो आप ऑक्सीडेशन इसके साथ मत कराओ, एक और आपका मेथड हम बता रहे हैं, देखो अगर आपको ध्यान से सुनना, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो हम यहाँ पर एक नई ट्रिक आपको बताने जा रहे हैं जो आप तीन स्टेप खा सकते हो। या तो आप यहाँ से सीधा यहाँ बढ़ो, यहाँ पहुंचो, या आपको यहाँ से डायरेक्ट यहाँ आना हो तो आप एक काम करो, कंसंट्रेटेड H2SO4 ले लो और उसको हीट कर दो। कंसंट्रेटेड H2SO4 लेकर हीट कर दो। आपको पता है कि जब भी हम हीटिंग करते हैं तो H2O क्या करता है, बाहर निकल जाता है। इतना तो पता है ना कि जैसे हम हीट करेंगे H2O बाहर निकलेगा, क्योंकि कंसंट्रेटेड H2SO4 है। जैसे ही उसके अंदर डालेंगे, अल्कोहल की पहली प्रॉपर्टी होती है कि वो OH और H plus ion को डिस्प्लेस कर देता है, ठीक है। और जैसे ही H, OH और H को डिस्प्लेस करेगा तो आप अगर इस स्ट्रक्चर को गौर से देखेंगे तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होगा, और ये OH जब यहाँ से ये क्या बनेंगे, H2O बन के बाहर निकलेंगे, तो यहाँ से आप अगर गौर से देखें तो ये यहाँ से निकला और ये बन गया डबल बॉन्ड। तो या तो आप यहाँ से यहाँ पहुंचो, पहले SOCl2 के साथ कराओ फिर KOH के साथ कराओ, और नहीं तो डायरेक्ट कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ हीट करा दो, H2O बाहर निकल जाएगा, और H2O बाहर निकल गया, एल्कीन का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। आप स्टेप खा सकते हो यहाँ से। आप कहोगे कि सर इसमें भी आपने क्यों नहीं किया, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप डायरेक्ट प्राइमरी अल्कोहल को कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ हीट करा दो, बन जाएगा अल्कीन। जैसे ही यहाँ से एल्कीन बनेगा और फिर से वो फॉलो कर दो, HBr ला दो, HBr लाओगे ये टूटेगा H plus और Br minus में। आपको पता है कि क्या कहते हैं, मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा, हाइड्रोजन वहाँ अटैक करेगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या सबसे ज्यादा है, तो ये बॉन्ड टूटेंगे यहाँ से, H आएगा यहाँ, Br आएगा यहाँ, तो ये बन गया R, ये हो गया CH, ये हो गया आपका Br, ये हो गया CH, CH, CH। कोई डाउट यहाँ तक? जैसे ही यहाँ पर रिएक्शन होगा, अब लेकर आ जाओ क्या चीज, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड K plus और OH माइनस। जैसे यहाँ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड आएगा क्या करेगा, ये K जो होगा ये Br के साथ मिल जाएगा, तो ये बना लेगा KBr, और ये OH आकर यहाँ मिलेगा तो ये बना लिया R C H O H, ये H H H। तो चले कहाँ थे हम, प्राइमरी अल्कोहल से, ठीक है। पहुँच कहाँ गए हम, सेकेंडरी अल्कोहल पर पहुँच गए, सेकेंडरी अल्कोहल।
ठीक है, देखो आप यही प्राइमरी सेकेंडरी में कन्वर्ट करना था तो मैंने एक दो तीन चार स्टेप खाया और यही प्राइमरी सेकेंडरी में किया, मैंने एक दो और तीन स्टेप में प्रोडक्ट दे दिया। आपके ऊपर है आप किस प्रोडक्ट किस मेथड को अपनाना चाहते हैं। ठीक है, या तो आप SOCl2 के साथ KOH लेकर आओ या डायरेक्ट कंसंट्रेटेड H2SO4 डालकर हीट कर दो, पानी निकल जाएगा, एल्कीन बन गया। ये दोनों अल्कोहल की केमिकल प्रॉपर्टी है, आपको जो अच्छा लगे बना लो, एग्जाम में बना देना, छोड़ के मत आना। ठीक है, अब इसके बाद यहां तक तो हम लोग सीख लिए। अब जैसे ही यहां पे स्ट्रक्चर मेरे पास आया, हमने प्राइम सेकेंडरी अल्कोहल तो बना डाला। ठीक है, अब सेकेंडरी अल्कोहल के बाद क्या करना है, करना क्या है, करा दो यहां पे ऑक्सीडेशन। ठीक है, जो अब स्ट्रक्चर के पास हमारे पास मिला, अब हमें कराना है इसका क्या, ऑक्सीडेशन। और आपको पता है कि जब भी हम ऑक्सीडेशन कराते हैं तो ऑक्सीडेशन में क्या होता है, हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स तो गायब होते हैं। ऑक्सीडेशन में कौन गायब होता है, हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स गायब होते हैं। अब यहां से स्टेप आगे होती है आगे। अब यहां लाओ Na2Cr2O7 या K2Cr2O7 और H2SO4। अब आ गया यहां, देख रहे हैं यहां आता है और आएगा तो क्या होगा, यहां के दोनों H plus ion ये गायब होंगे, मतलब ये जो आपका OH है, ध्यान रखेंगे ये OH है, ये H और ये दोनों H जो होंगे वह यहां से बाहर निकलेंगे। दोनों H क्या होंगे, यहां से बाहर निकलेंगे, तो क्या बनेगा, R C double bond O C H three. देखो इस बार हम फिर ने ट्विस्ट कर दिया, यहां आप देखे होंगे तो यहां जो मैंने बनाया यही स्ट्रक्चर यहां भी बनाया, कीटोन ही बना, यहां भी क्या बना है, कीटोन, और यहां भी मैंने क्या बना दिया, कीटोन। ठीक है, तो मैंने प्राइमरी से सफर शुरू किया, सेकेंडरी पर गया। अब सेकेंडरी से मैंने सफर शुरू किया, मतलब अब सफर मेरा शुरू हो गया यहां से। अब हम जब यहां पहुंचेंगे तो आपको अच्छे तरीके से पता है, यहां आते ही हम लोग की किससे मुलाकात होती है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से। आर ये वन है तो चलो एक काम करो, ये आर है तो इसे R dash M G B R बना देते हैं। अगला मुलाकात हो गया किससे मेरे पास, ग्रिग्नार्ड से। और जब ग्रिग्नार्ड होता है तो आपको पता है कि ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स जो होंगे, इसके बॉन्ड जो होंगे वो टूटेंगे, तो यहां से एक आर जो होगा वह क्या करेगा, इस एल्किल ग्रुप के साथ, और एम जी बी आर जो होगा इसके साथ मिलेगा। तो यहां पे स्ट्रक्चर क्या बन के तैयार होंगे, आर, ये कार्बन ऑक्सीजन इसके साथ मिल गया एम जी बी आर, और ये बन गया आपका सी एच थ्री, और ये बन गया आर डैश।
ठीक है, यहां से हम ग्रिग्नार्ड को लेकर आए। अब ग्रिग्नार्ड देखो, हमने जो इस चीज को लिखा वही फॉलो कर रहा है। ग्रिग्नार्ड के बाद आता है H plus और H plus के प्रेजेंस में H2O के मॉलिक्यूल्स। आपको पता है कि टूटता है H plus और OH माइनस में, ये टूटता है H plus और OH माइनस में। तो यहां से क्या होगा, ये H जब ये टूटेगा तो ये माइनस और Mg plus में, जो माइनस है ये इसके साथ और ये मिलेगा इसके साथ, तो क्या बनेगा आर सी, ध्यान रखेंगे ओ एच, यहां बना सी एच थ्री और नीचे आपका है आर डैश। ये मेरे पास एक प्रोडक्ट बना। जो एक बाई प्रोडक्ट बनता है वो होता है M G O H B R, इससे हमको कोई मतलब नहीं है। ठीक है, जब बुक में ही प-, जब बुक में ऐसा बता देगा तो फिर हमारे और बुक में अंतर क्या रहेगा। तो बुक में तो इस तरह से फूल पत्ती भी नहीं बनाता है, जैसे हम लोग काट पीट करते हैं, डंडा भाला दिखाते हैं, इस तरह से बुक में भी तो नहीं दिखाता है। आई बात समझ में? तो यहां पे क्या सीखने को मिला, अब मेरी सफर शुरू कहां से हुई थी, प्राइमरी से। सफर कहां हुआ, सेकेंडरी पे। कहां पहुंच गए अब हम लोग यहां पे, टर्शियरी अल्कोहल। एक काम करते हैं, इसको कलर चेंज कर देते हैं। यहां सीख लिए पहुंच गए हम लोग टर्शियरी अल्कोहल पर। आपके पास कितने सारे ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहां देखो, फर्स्ट में यह है आपका सेकेंडरी अल्कोहल। अगर देखोगे तो मैंने पहले सिखाया प्राइमरी से अल्कोहल कन्वर्ट करना, फिर मैंने सिखाया सेकेंडरी से टर्शियरी कन्वर्ट करना, और अब लास्ट में मैंने सिखाया कि प्राइमरी से टर्शियरी कन्वर्ट करना। अब आपके पास ये सारे मेथड आपको मिल गए। I hope, I hope आपको मेरी बातें आपको समझ में आ गई होगी कि प्राइमरी अल्कोहल को सेकेंडरी अल्कोहल में कैसे कन्वर्ट करें, सेकेंडरी अल्कोहल को टर्शियरी में कैसे कन्वर्ट करें और प्राइमरी को टर्शियरी अल्कोहल में कैसे कन्वर्ट करें। ठीक है, तो ये INTERCONVERSION आपकी एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि इसको आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिएगा, या आपके ट्वेल्थ में काम आएगा, बीएससी में काम आएगा, एमएससी में काम आएगा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आएगा। ये सिर्फ एक जगह नहीं, कई जगह काम आते हैं। आपको सेट करना है कैटलिस्ट दिमाग में, कैसे कैटलिस्ट काम करता है। S O C L two, K O H, H B R, ठीक है, M G B R, N A two S, N A two C R two O seven, K two C R two O seven. आपको स्टेप याद रखना है। अगर आपके पास स्टेप याद है तो इस एग्जाम में आप आसानी से चार नंबर पा सकते हैं।
ठीक है। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे पूछे जाएंगे क्वेश्चंस, आपको इसी रूप में दिया जाएगा, कैटलिस्ट दिया जाएगा, ए लिखा जाएगा, फिर कैटलिस्ट लिखकर बी लिखा जाएगा, कैटलिस्ट लिखकर सी लिखा जा सकता है और आपको डायरेक्ट वहां पे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये है आपका INTERCONVERSION, और इसी के साथ ये जो अल्कोहल नामक चैप्टर है आपका खत्म हो गया। ठीक है, अल्कोहल यहीं पर खत्म होता है। अब हम लोग को सीखना है वह है फिनॉल। अगर आपको अल्कोहल तैयार है, ठीक है, तो आप फिनॉल पढ़ना बहुत आसान होगा, क्योंकि अल्कोहल का लगभग रिएक्शन जो होते हैं वो फिनॉल में सीखने को मिलते हैं। ठीक, तो अल्कोहल की सफर मेरी यही समाप्त हो गई। अब जो अगला सफर शुरू होगा वो सफर होगा फिनॉल का। सबसे पहले हम सीखेंगे कि फिनॉल वास्तव में है कौन से, ठीक है, उसमें क्या कहते हैं हमारे पास फिनॉल क्या होता है, ऑर्थोफिनॉल क्या होता है, मेटाफिनॉल क्या होता है, पैराफिनॉल क्या होता है, कैटाकॉल किसे कहते हैं, हम लोग पाइलागोल किसे कहते हैं, फिनॉल की आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर कैसे करते हैं, उसका कॉमन नाम क्या होता है, फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, केमिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, फिर फिनॉल के हम टेस्टिंग कैसे करते हैं, सब चीजें हम लोग सीखेंगे एक एक करके। ठीक है, हम आपको दावे के साथ कह सकते हैं कि आप पढ़ लीजिए इस अल्कोहल के चैप्टर को, और आप या तो आप बीएससी का एंट्रेंस का एग्जाम दीजिए या बीएससी का पेपर लिखिए, आपको एक क्वेश्चन अगर छूट जाए तो फिर बताइएगा। ठीक है, तो चलिए आज की सफर यहीं समाप्त होती है, फिर मिलेंगे हम अगले क्लास में। Thank you so much.